Vedant Yoga naturopathy centre में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं जल चिकित्सा, जिसे हम हाइड्रोथेरेपी भी कहते हैं। जब हम जल द्वारा चिकित्सा करते हैं तो उसे हम कहते हैं जल चिकित्सा। जल एक तरीके से दवाई का कार्य करता है और हमारी चिकित्सा करता है। यदि आपको सर्दी, जुकाम, सिर दर्द, बेहोशी, दमा, सांस लेने में कोई भी प्रॉब्लम है और अगर आपका बीपी हाई रहता है, पैरों में दर्द, एड़ी का दर्द, घुटने में दर्द, पिंडलियों का दर्द, पैरों में सूजन है, पैरों की उंगलियों में दर्द है और सूजन है, यदि आपको अनिंद्रा की प्रॉब्लम है, आपको पीरियड की कोई भी प्रॉब्लम है जैसे पीसीओडी या डेट का खुलकर ना होना, बीच बीच में बंद हो जाना, तो आप आज से ही स्टार्ट कर सकते हैं हॉट फुट या पैरों का गर्म स्नान। आपको करना क्या है, आपको केवल एक बाल्टी में गर्म पानी को लेना है जिसका टेम्परेचर इतना होना चाहिए जितना आप सहन कर सकते हैं। इसमें आपको मोटा नमक, एप्सम नमक और फिटकरी को डालना है। यदि आपके पास एप्सम नमक नहीं है तो आप सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। यह आपके दर्द और सूजन को कम करता है। टावल को पैरों पर अच्छी तरीके से ऊपर की तरफ ढक दीजिए। सर के ऊपर ठंडे पानी का टावल अच्छी तरीके से निचोड़ कर रख दें। घुटनों का दर्द है और स्वेलिंग भी है तो आप पाँच मिनट के लिए पानी को घुटनों पर डालकर इस तरीके से सिकाई कर सकते हैं। दस से पंद्रह मिनट तक आपको हॉट फुट में इसी प्रकार बैठना है। यदि पानी ठंडा हो जाता है तो आप इसमें से पानी निकालकर और गर्म पानी डाल सकते हैं। यदि आपको अनिंद्रा की समस्या है तो आपको हॉट फुट को रात को दस से पंद्रह मिनट के लिए लेना चाहिए और उसके बाद अपने पैरों को अच्छी तरीके से पोंछकर उस पर सरसों के तेल से मसाज करनी चाहिए, जिससे आपको नींद अच्छी आने लगेगी और आपकी अनिंद्रा की प्रॉब्लम भी कम हो जाएगी। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।